Gyan Manthan में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। मैं हूं सुबोध और दोस्तों आज के अपने इस वीडियो में हम आपको फिर से बतलाने वाले हैं इतिहास के सबसे बदनाम व्यक्तियों के बारे में। दोस्तों इस वीडियो का पहला भाग हम पहले ही बना चुके हैं, अगर आपने वह अभी तक नहीं देखा तो उस वीडियो का लिंक हम इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप इस वीडियो को देखने के बाद उसे भी देख सकते हैं। तो चलिए आज के अपने इस वीडियो में बतलाते हैं आपको इतिहास के सबसे बदनाम व्यक्तियों के बारे में। दोस्तों इतिहास के सबसे बदनाम व्यक्तियों में अगला नाम है फ्रेंड्स चंगेज खान का। दोस्तों त्रिमुचीन तब कोई 11 बरस का रहा होगा जब उसके बाप यसोगेई बागातूर को तरतरारों ने जहर देकर मार दिया था। तिमुचीन जान गया था अगर उसे जिंदा रहना है तो उसे अभी सर झुका के जीना पड़ेगा। दोस्तों मंगोलिया के पश्चिम में उस वक्त कारा खितई नाम का एक राज्य चंगेज खान के लिए मुश्किलें खड़ा कर रहा था, लिहाजा उसने पश्चिम का रुख कर लिया और यहीं से पश्चिम एशिया की तकदीर हमेशा के लिए बदल गई। कारा खितई को हरा देने के बाद उसने ख्वारिज्म की ओर रुख किया। पहले पहल चंगेज ने अपनी कुछ व्यापारी और व्यापारी के वेश में अपने जासूस ख्वारिज्म के मोहम्मद शाह के दरबार में भेजे। ये सब सिल्क रूट से गए थे। ख्वारिज्म साम्राज्य के ओत्रार नामक प्रांत के गवर्नर को कुछ शक हुआ, लिहाजा उसने उन सब व्यापारियों और उनके भेष में छिपे जासूसों की हत्या कर माल लूट लिया। जब चंगेज को यह मालूम हुआ तो उसने भुनभुनाकर अपने राजदूत को शाह के पास भेजा और कहा कि ओत्रार के गवर्नर को उसके हवाले किया जाए। शाह ने उसके राजदूत का सर काटकर चंगेज को पेश कर दिया। उसे ये नागवार था, पर जैसा एक सेनापति को बर्ताव करना चाहिए उसने वही किया। उसने कोई हड़बड़ी नहीं की, पर बदला लेने का मन जरूर बना लिया। 1219 ईस्वी की गर्मियों में एक ऐतिहासिक जंग लड़ी गई। रॉबर्ट ग्रीन ने अपनी किताब जंग की 33 राजनीतियां में इस जंग की बड़ी तफसील से बयान किया है कि कैसे चंगेज ने रणनीति के तहत पहले एक जंग शाह से हारी, ख्वारिज्म के पूर्वी हिस्से में हुई जीत के शाह को अपनी 40,000 की सेना पर यकीन हो गया। बस यही चंगेज चाहता था। शाह को उसके पलटकर फिर पूर्व में ही आने की उम्मीद थी। इस बार चंगेज ने उत्तर की तरफ से हमला बोलकर ओरतार के उसी गवर्नर को मार दिया जिसे वह अपने हवाले चाह रहा था। बाद में हुई लड़ाई में चंगेज खान शाह को हैरत में डालते हुए समरकंद के पश्चिम में बुखारा के किले के सामने आ गया। शाह को कतई उम्मीद नहीं थी कि ऐसा करने में वह बीच में पड़ने वाले किजिल कुम रेगिस्तान को पार कर लेगा। बुखारा तहस नहस कर डाला गया, साथ में बल्ख, निशापुर, हेरात और समरकंद बर्बाद की ऐसी दास्तां के निशान बन गए कि यहाँ के इतिहासकारों ने चंगेज खान को शैतान की औलाद तक कह डाला। दोस्तों इतिहास के सबसे बदनाम लोगों में अगला नाम आता है Muammar Gaddafi का।
फ्रेंड्स, लीबिया का पूर्व तानाशाह कर्नल Muammar Gaddafi मरने के बाद भी हमेशा के लिए मर नहीं पाएगा। उसकी करतूत, gaddafi महल की उसकी खौफनाक दास्तां उसे कभी मरने नहीं देगी। gaddafi की मौत के 25 दिन बाद हुआ एक सनसनीखेज खुलासा हुआ है और वह खुलासा यह है कि लीबिया का पूर्व तानाशाह बंद कमरे में हैवान हो जाता था। बंद कमरे में बढ़ जाती थी gaddafi के जिस्म की भूख और फिर जो वो करता था उसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जी हाँ, अब तक तो आपने gaddafi की क्रूरता और उसके धन दौलत के बारे में ही सुना होगा। यहाँ तक आपने यह भी सुना होगा कि gaddafi अपने महिला सुरक्षा गार्डों का बलात्कार किया करता था। मगर gaddafi का रसोइया रह चुके फैसल ने gaddafi के महल के दीवारों में कैद कुछ ऐसे राज उजागर किए जिसे gaddafi और उसके अलावा और कोई नहीं जानता था। 29 वर्षीय फैसल ने ब्रिटेन के एक न्यूज़पेपर the Sunday times से बातचीत के दौरान बताया कि gaddafi सेक्स का भूखा था। कमरा बंद होते ही वह भेड़िया बन जाता था। फैसल ने बताया कि gaddafi कम उम्र की छात्राओं के साथ जिस्मानी संबंध बनाना ज्यादा पसंद करता था। फैसल ने बताया कि gaddafi त्रिपोली यूनिवर्सिटी से छात्राओं को बुलवाता था और उनके साथ बलात्कार करता था। फैसल ने बताया कि gaddafi कॉलेज गोइंग गर्ल्स का इस कदर दीवाना था कि वह एक रात के लिए छात्राओं को करोड़ों रुपए देता था। फैसल ने बताया कि जो छात्रा gaddafi की जिस्मानी भूख को मिटाने में कामयाब हो जाती थी, gaddafi उसके लिए अपने खजाने खोल देता था। फैसल ने बताया कि gaddafi टेंट में सेक्स करना ज्यादा पसंद करता था। इतिहास के सबसे बदनाम आदमियों में अगला नाम आता है फ्रेंड्स Idi Amin का। दोस्तों, 6 फुट 4 इंच लंबे और 135 किलो वजन वाले Idi Amin को हाल के विश्व इतिहास के सबसे क्रूर और निर्दयी तानाशाहों में गिना जाता है। एक जमाने में युगांडा के हैवी वेट बॉक्सिंग चैंपियन रहे Idi Amin 1971 में मिल्टन ओबोटे को हटाकर सत्ता में आए थे। अपने 8 वर्ष के शासनकाल में उन्होंने क्रूरता के इतने विभत्स उदाहरण पेश किए जिसकी मिसाल आधुनिक इतिहास में बहुत कम ही मिलती है। 4 अगस्त 1972 को Idi Amin को अचानक एक सपना आया और उन्होंने युगांडा के एक नगर टोरोटो में सैनिक अधिकारियों को संबोधित करते हुए कहा कि अल्लाह ने उनसे कहा है कि वह सारे एशियाइयों को अपने देश से तुरंत निकाल बाहर फेंकें। अमीन ने कहा, एशियाइयों ने अपने आप को युगांडा वासियों से अलग थलग कर लिया है और उन्होंने उनके साथ मिलने जुलने की कोई कोशिश नहीं की है। उनकी सबसे ज्यादा रुचि युगांडा को लूटने में रही है। उन्होंने गाय को दुहा तो है लेकिन उसे घास खिलाने की तकलीफ गवारा नहीं की है। अमीन के समय में स्वास्थ्य मंत्री रहे हेनरी केम्बा ने एक किताब लिखी, the state of blood, the inside story of Idi Amin, जिसमें उन्होंने अमीन की क्रूरता के ऐसे किस्से बताए फ्रेंड्स जो सुनकर पूरी दुनिया ने दांतों तले उंगली दबा ली।
दोस्तों, केम्बा ने अपने किताब में लिखा कि अमीन अपने दुश्मनों को न सिर्फ मारा बल्कि उनके मरने के बाद उनके शवों के साथ भी बर्बरतापूर्ण व्यवहार किया। युगांडा के मेडिकल समुदाय के बीच ये बात आम थी कि मुर्दाघर में रखे बहुत से शवों के साथ छेड़छाड़ की गई थी और उनके गुर्दे, लीवर, नाक, ओठ और गुप्तांग गायब मिलते थे। जून 1974 में जब विदेश सेवा के एक अधिकारी ग्रॉफ्टी किंगांगला को गोली मारी गई तो उसकी आंखें निकाल ली गई और उनके शव को कंपाला के बाहर जंगलों में फेंक दिया गया। कोयम्बा ने बाद में एक बयान दिया कि कई बार अमीन ने जोर दिया कि वो मारे गए लोगों के शवों के साथ कुछ समय अकेले बिताना चाहता है। जब मार्च 1974 में कार्यवाहक सेनाध्यक्ष ब्रिगेडियर चार्ल्स रोबे की हत्या हुई तो अमीन उनके शव को देखने मुलागो अस्पताल के मुर्दा घर में गया। उसने उप चिकित्सा अधीक्षक क्योबा बवाई से कहा कि वो उन्हें शव के साथ अकेला छोड़ दें। किसी ने ये नहीं देखा कि अमीन ने अकेला छोड़े जाने पर उस शव के साथ क्या किया, लेकिन कुछ युगांडा वासियों का मानना है कि उन्होंने अपने दुश्मन का खून पिया, जैसे कि काकवा जनजाति में प्रथा है। अमीन काकवा जनजाति का ही था। केवा लिखते हैं कि कई बार राष्ट्रपति और दूसरे लोगों के सामने उसने सेखी बखारी थी कि उन्होंने मानव का गोश्त खाया है। मुझे याद है अगस्त 1975 में जब अमीन कुछ वरिष्ठ अधिकारियों के अपनी जराए यात्रा के बारे में बता रहा था। उसने कहा कि वहां उन्हें बंदर का गोश्त परोसा गया जो मानव के गोश्त से अच्छा नहीं था। लड़ाई के दौरान अक्सर होता है कि आपका साथी सैनिक घायल हो जाता है, ऐसे में उसको मारकर खा जाने से आप भुखमरी से बच सकते हैं, ऐसा उसका कहना था। एक मौके पर अमीन ने एक उगांडा के एक डॉक्टर को बताया था कि मानव का गोश्त तेंदुए के गोश्त से ज्यादा नमकीन होता है। अमीन के एक पुराने नौकर मोजेज अलोगा ने कीनिया भाग आने के बाद एक ऐसी कहानी सुनाई जिस पर आज के युग में विश्वास करना मुश्किल है। अमीन के समय में युगांडा में भारत के उच्चायुक्त रहे मदनजीत सिंह ने अपनी किताब कल्चर ऑफ the सेफक्लेरे में लिखा है, अलोगा ने बताया, अमीन के पुराने घर कमांड पोस्ट में एक कमरा हमेशा बंद रहता था, सिर्फ मुझे ही उसके अंदर घुसने की इजाजत थी और वो भी उसे साफ करने के लिए। अमीन की पांचवी बीवी सारा क्योलावा को इस कमरे के बारे में जानने की बहुत उत्सुकता थी। उन्होंने मुझसे उस कमरे को खोलने के लिए कहा। मैं थोड़ा झिझका क्योंकि अमीन ने मुझे आदेश दिए थे कि उस कमरे में किसी को घुसने नहीं दिया जाए, लेकिन जब सारा ने बहुत जोर दिया और मुझे कुछ पैसे भी दिए तो मैंने उस कमरे की चाबी उन्हें सौंप दी। कमरे के अंदर दो रेफ्रिजरेटर रखे हुए थे। जब उन्होंने एक रेफ्रिजरेटर को खोला तो चिल्लाकर बेहोश हो गई। उसमें उनके एक पूर्व प्रेमी जीज गीटा का कटा हुआ सिर रखा हुआ था। सारा के प्रेमी की तरह अमीन ने कई और महिलाओं के प्रेमियों के सिर कटवाए थे। जब अमीन की दिलचस्पी इंडस्ट्रियल कोर्ट के प्रमुख माइकल कवाली कागवा की प्रेमिका हेलेन ओगवांग में जगी तो अमीन के बॉडीगार्ड्स ने उन्हें कंपाला इंटरनेशनल होटल के स्विमिंग पूल से उठवाकर गोली मार दी। बाद में हेलेन को पेरिस युगांडा के दूतावास में पोस्ट किया गया, जहां से वो भाग निकली। दोस्तों, अमीन की चौथी पत्नी मेदीना भी एक बार उनके हाथों मरते मरते बाल बाल बची थी। हुआ ये कि फरवरी 1975 में अमीर की कार का कंपाला के पास गोलीबारी की गई। अमीन को शक हुआ कि मेदीना की ने हत्या की कोशिश करने वालों को कार के बारे में जानकारी दी थी। अमीन ने मेदीना को इस बुरी तरह से पीटा कि उनकी खुद की कलाई टूट गई। Idi Amin 8 वर्ष तक सत्ता में रहने के बाद उसी ढंग से सत्ता से हटाया गया जैसे उसने सत्ता पर कब्जा किया था। उसको पहले लीबिया और फिर सऊदी अरब ने अपने यहाँ शरण दी, जहां 2003 में 78 वर्ष की आयु में उसका निधन हो गया। और इतिहास के सबसे बदनाम व्यक्तियों में अगला नाम है फ्रेंड्स Bill Clinton का। दोस्तों, किसी ने सच ही कहा है कि प्यार अंधा होता है, वो उम्र ओहदा कुछ नहीं देखता। तभी तो इतने प्रतिष्ठित पद पर बैठा शख्स भी अपने से आधी उम्र की लड़की के प्यार में पड़कर सारी मर्यादाएं भूल जाता है। Bill Clinton और 22 साल की मोनिका की लव स्टोरी इतनी मशहूर हुई कि आज तक लोगों को याद है। बिल और मोनिका के सेक्स स्कैंडल ने राष्ट्रपति क्लिंटन का करियर ही खत्म कर दिया। क्लिंटन के खिलाफ महाभियोग प्रस्ताव लाया गया और उन्हें देश से माफी मांगनी पड़ी थी। 1995 ईस्वी में मोनिका लेविंस्की व्हाइट हाउस में इंटर्न के बतौर काम करने पहुंची और कुछ ही दिनों में राष्ट्रपति Bill Clinton की नजरों में चढ़ गई। शायद ये पहली नजर का प्यार था। अब तक क्लिंटन की शादी हुए 20 साल हो चुके थे और राष्ट्रपति बने 2 साल। क्लिंटन और लेविंस्की का प्यार इस कदर परवान चढ़ा कि दोनों के बीच शारीरिक संबंध भी बन गए। अपनी छवि साफ रखने के लिए क्लिंटन ने मोनिका को व्हाइट हाउस स्टाफ में रखने की सिफारिश की ताकि इंटर्नशिप खत्म होने के बाद उनका मिलना जुलना आराम से जारी रह सके। मोनिका को जॉब भी मिला, लेकिन उसने इनकार कर दिया। मोनिका अपनी दोस्त लिंडा ट्रिप से क्लिंटन से अपने रिश्तों का जिक्र किया करती थी। लिंडा व्हाइट हाउस में ही कर्मचारी थी, जिसने मोनिका को बताया कि वो क्लिंटन के दिए सारे गिफ्ट संभाल कर रखे क्योंकि वो राष्ट्रपति की बेशकीमती उपहार थे। लिंडा ने मोनिका के साथ बातचीत भी रिकॉर्ड करनी शुरू कर दी। जनवरी 1998 में मोनिका और बिल का रिश्ता दुनिया के सामने आ गया। मोनिका का गुनाह टेपों में मौजूद था, लेकिन मोनिका ने दुनिया के सामने इस रिश्ते से साफ इनकार कर दिया। क्लिंटन भी अनजान बने रहे। दोनों अपनी पोजीशन को बचाने में लगे थे।
अमेरिकन जनता को भी यकीन नहीं था कि उनका राष्ट्रपति सेक्स स्कैंडल का हिस्सा है। इसी बीच मोनिका ने कोर्ट में सारी बातें कबूल कर ली। फिर Bill Clinton ने भी मान लिया कि यह सच था। Bill Clinton को इसकी कीमत चुकानी पड़ी। उनसे वकालत करने का उनका अधिकार छीन लिया गया और गलत बयानी के लिए $90,000 का जुर्माना लगाया गया। उनके खिलाफ महाभियोग का प्रस्ताव भी लाया गया। क्लिंटन के प्यार की दास्तां 2 साल के अंदर ही दुनिया के सामने आ गई और इस प्यार ने दुनिया के इस ताकतवर राष्ट्रपति से उसका रुतबा छीन लिया। तो दोस्तों, यह थे इतिहास के 6 सबसे बदनाम व्यक्तियों की जानकारी। उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और दोस्तों, ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल gyan manthan को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए, जानते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।